Maharashtra में विपक्षी इंडी गठबंधन में सीटों को लेकर तकरार बढ़ती जा रही है। mamtabanerjee ने तो साफ तौर पर ऐलान कर दिया कि वो बंगाल में अकेले चुनाव लड़ेंगी, क्योंकि मुकाबला बीजेपी और टीएमसी के बीच है। इंडी गठबंधन पूरे देश में लड़ेगा। पंजाब में केजरीवाल भी ऐसा ही चाहते हैं कि Congress वहां से मैदान छोड़कर निकल जाए। रही बात Maharashtra की, तो यहां Uddhav Thackeray ने पहले ही ऐलान कर दिया कि 2019 में उसने 23 सीटों पर उम्मीदवार उतारे थे, इसलिए इस बार भी 23 सीटें ही चाहिए। लेकिन Congress ने उसी हिसाब से 22 सीटों पर अपना दावा ठोक दिया है। 2019 में Congress 25 सीटों पर चुनाव लड़कर सिर्फ एक सीट जीत पाई थी और आज उसके पास एक भी सीट नहीं है। यही वजह है कि sanjay Raut ने कहा था कि Congress को Maharashtra में जीरो से शुरुआत करनी होगी और इसके बाद Congress की बारी आई। देश की सबसे पुरानी पार्टी ने Maharashtra की 22 सीटों पर अपनी तैयारी शुरू कर दी है। पार्टी के अध्यक्ष Mallikarjun Kharge और राज्य के शीर्ष नेताओं के बीच एक बैठक के बाद 48 लोकसभा सीटों में से 22 पर उम्मीदवार उतारने की तैयारी शुरू कर दी गई है। बैठक में Maharashtra के Congress नेताओं ने खड़गे के साथ राज्य के वर्तमान राजनीतिक परिदृश्य पर चर्चा की और पार्टी के लिए गढ़ मानी जा रही सीटों पर एक रिपोर्ट दी। सूत्रों के मुताबिक कुछ नेताओं ने सुझाव दिया कि Congress को लोकसभा चुनाव में राज्य की 30 सीटों पर चुनाव लड़ना चाहिए। इसके अलावा सूत्रों ने कहा कि शीर्ष नेताओं में से एक ने यह सुझाव दिया कि पार्टी को कम से कम 22 सीटों पर चुनाव लड़ना चाहिए, जहां उनकी जीतने की अच्छी संभावना है। सूत्रों ने बताया कि एनसीपी के Sharad Pawar गुट और Uddhav Thackeray की शिवसेना के साथ सीट बंटवारे के मुद्दे पर भी चर्चा हुई। कहा जाता है कि Congress नेताओं ने खड़गे को बताया कि एनसीपी में अजीत पवार के विद्रोह और एकनाथ शिंदे के कारण शिवसेना में हुए विभाजन के बाद किसी भी सहयोगी दल के पास अपना पारंपरिक चुनाव चिन्ह पर नियंत्रण नहीं है। सिर्फ Congress के पास ही उसने अपने चिन्ह पर पूरा कंट्रोल किया हुआ है। सूत्रों का कहना है कि खड़गे और राज्य के नेता प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र की स्थिति के आधार पर सहयोगियों के साथ कुछ सीटों के आदान प्रदान की बात भी सामने रखी। नेताओं ने शिवसेना यूबीटी नेता sanjay राउत द्वारा सार्वजनिक रूप से ये घोषणा करने पर भी नाराजगी व्यक्त की। उनकी पार्टी लोकसभा चुनाव सीट बंटवारे में 23 सीटें चाहती है। इस बीच खड़गे ने Maharashtra के पार्टी नेताओं को गठबंधन या सीट बंटवारे के बारे में ऐसा कोई बयान नहीं देने की सलाह दी है। सीट बंटवारे के फॉर्मूले पर फैसला लेने के लिए Congress आलाकमान अगले हफ्ते शिवसेना यूबीटी और एनसीपी के Sharad Pawar गुट से मिलने वाला है। 2019 के आम चुनाव में Congress ने 25 सीटों पर चुनाव लड़ा था, लेकिन सिर्फ एक सीट जीती थी। एनसीपी ने 19 सीटों पर चुनाव लड़ा था और 4 पर जीत हासिल की थी। वहीं शिवसेना भाजपा के साथ गठबंधन में थी, उसने 23 सीटों पर चुनाव लड़ा था और 18 पर जीत हासिल की थी। Report, newsofindia.